ब्राद ते यू बाई My11Circle, विन फर्स्ट प्राइज स्यूवी कार, डाउनलोड दे अप नाउ माकरम होंगे, इस बार का आईपिल भारते खिलाडियों के लिए काफी खास है, इस साल ओक्टबर नवेंबर के महीने में वर्लक अप होना है, ऐसे में सेलेक्टर्स इस बार खिलाडियों के प्रदर्शन पर और पैनी निकाहें रखेंगे, आईपिल एक मौका होगा उन खिला सामसंग के पास IPL में फिर अपने आपको साबित कर टीम में जगा बनाने का सुनहरा मौका है, भारते टीम एक बार फिर नमबर चार की समस्य से जूच रहा है, हाल ही में चोटिल हुए श्रेस आईयर ने टीम की मुश्किले फिलहाल के लिए बढ़ा दी है, और उनकी जगा खेल रहे सुरिक हुमार यादा अपनी जाप छोड़ने में नाकाम रहे हैं, ऐसे में संजु अगर IPL में शानदार प्रदर्शन करते हैं, तो शायद सेलेक्टर्स उन्हें टीम में शामिल करने के लिए सूचे, और क्या पता उन्हें वर्ल कप टीम का टिकट भी मिल जाए? उम्रान भी लिस्ट में हैं शामिल के लिए वाइड बॉल में अपने आप को बहतर साबित करने के लिए अच्छा मौका होगा, हाइदरबाद के लिए खेलने वाले उम्रान ने अगर सही लाइन लेंद पकड़ तेज गेंड फेकी और सामने वाली टीम के बलेबाजों की नाक में दम किया, तो शायद उन्हें वर्ल कप टीम का टिकेट दे दें, वापसी पर होगी भुवनेश्वर की निगाहे, एक साल से ज्यादा का समय हो गया है भुवनेश्वर को भारत के लिए वन्डे खेले हुए, जन्वरी 2022 के बाद से वो भारत की वन्डे टीम में अपनी जगा नहीं बना पाए है, 100 से ज्यादा वन्डे खेल चुके भुवी के पास IPL टीम में वापसी का दरपाजा हो सकता है, भारत के पास IPL के बाद वर्ल कप की तयारियों के लिए ज्यादा मैश नहीं है, ऐसे में हाइदरबाद के लिए खेलने वाले भुवी को पता है कि अगर उनका IPL सीजन साधारन रहा तो शायद उनका टीम में वापसी करना ना मुंकिन हो जाएगा, वर्ल कप को देखते हुए, बी सी सी आई से लेकर कोश राहूल द्रविन सभी खिलारियों की फिटनेस से लेकर उनके बॉम पर बारिक नज़र रखे हुए हैं, देखना ये है कि क्या ये खिलारी IPL के जरिये वर्ल कप का टिकेट कमाने में काम्याब देते हैं या नहीं, ब्यूरो रुपोर्ट स्पोर्ट्स तक